आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
यहाँ पे क्वेश्चन हमारे पास गिवन है और हमें एक्सप्लेन करना है कि जो ह्यूमंस होते हैं उनके पास जो फीट है उसमें जो ब्लड प्रेशर होता है वो ब्रेन से ज़्यादा क्यों होता है, यह बताना है हमें। और दूसरा बताना है हमें कि जो Atmospheric प्रेशर होता है वो अर्थ से अगर हम अबाउट सिक्स किलोमीटर की हाइट के ऊपर हम चले जाते हैं, जो प्रेशर है वो नियरली हाफ क्यों हो जाता है एट द सी लेवल से, मतलब कि सी लेवल में जितना प्रेशर होता है उसका हाफ अप्रोक्सीमेटली क्यों हो जाता है कि जब हम अबाउट सिक्स किलोमीटर के हाइट पे अगर हम चले जाते हैं तो। और फिर हमें बताना है कि जो Hydrostatic प्रेशर होता है हमारा वो स्केलर क्वांटिटी क्यों है, जबकि हम जो प्रेशर हम निकालते हैं क्या क्या करते हैं, वो निकालने के करते हैं हम फोर्स को हम डिवाइड करते हैं एरिया से, और फोर्स क्या है हमारा वो है एक वेक्टर क्वांटिटी। तो प्रेशर हमारा Hydrostatic प्रेशर वो स्केलर क्वांटिटी क्यों हो जाता है ये बताना है हमें। तो पहला क्वेश्चन को हम देखते हैं यहाँ पे हम जो ह्यूमन में जो हमारा प्रेशर है फीट और ब्रेन में, तो क्या होता है हमारा ब्रेन, ब्रेन हमारा क्या होता है ऊपर होता है, ब्रेन हमारा ऊपर होता है और फीट क्या होता है वो नीचे होता है। तो यहाँ पे अगर हम हाइट की अगर हम बात करें यहाँ पे, तो अगर हम यहाँ पे क्या है ब्लड क्या है हमारा, ब्लड एक फ्लूइड है, ब्लड एक फ्लूइड है। तो फ्लूइड है तो क्या होगा कि जो फ्लूइड के अकॉर्डिंग जो प्रेशर एग्जर्ट करता है फ्लूइड वो क्या होता है हमारा प्रेशर इक्वल टू क्या फॉर्मूला होता है रो जी इंटू एच के बराबर। रो क्या है डेंसिटी है फ्लूइड का, जी है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी और एच है, एच हमारा हाइट होता है यहाँ से यहाँ तक का हाइट। एच यहाँ पे क्या है एच इक्वल टू जीरो है और यहाँ पे एच हमारा क्या है H equal to capital H है, जितना कि लेंथ हो जाएगा ब्रेन से फीट तक का। तो यहाँ पे फॉर्मूला के अकॉर्डिंग हम यहाँ पे देखें तो क्या हो जाएगा हमारा मैक्सिमम कब होगा हमारा, जब एच हमारा मैक्सिमम हो जाएगा, जब एच हमारा कैपिटल एच के बराबर होगा कब होगा, फीट में होगा। तो इसके अकॉर्डिंग होता है। ब्रेन में क्या होता है वो लीस्ट हो जाएगा हमारा। तो इतना डिफरेंस होने का वजह क्या है, फीट और ब्रेन के बीच में प्रेशर, प्रेशर का, वो ये वाला फॉर्मूले की वजह से हमारा डिफरेंस आता है। अब देखें दूसरे क्वेश्चन में Atmospheric, Atmospheric प्रेशर जो हमारा वो हाफ क्यों हो जाता है at a height of about six kilometre. तो अगर ये हमारा सी लेवल है हमारे यहाँ पे, इससे अगर हम ऊपर जाते हैं अबाउट सिक्स किलोमीटर तो क्या होता है हमें, हमें क्या मालूम है कि जो डेंसिटी है एटमॉस्फेयर का वो मैक्सिमम कहाँ पे होता है, वो एट सी लेवल में होता है। एट सी लेवल में जो डेंसिटी होता है वो मैक्सिमम होता है, रो मैक्स होता है किसका, एटमॉस्फेयर का। जैसे ऊपर ऊपर हम जाते हैं तो क्या होता है डेंसिटी वो डिक्रीज होने लगता है और डिक्रीज होने लगता है और अबाउट सिक्स किलोमीटर में क्या हो जाता है वो अप्रोक्सीमेटली हाफ हो जाता है डेंसिटी। डेंसिटी जो है वो एफ एफ रो मैक्स का वो हाफ हो जाता है। और डेफिनेटली हमारा डेंसिटी और प्रेशर का कुछ रिलेशन होता है, उसके अकॉर्डिंग क्या होगा जो प्रेशर हो जाता है इस पॉइंट में वो अप्रोक्सीमेटली हाफ हो जाता है। तो रीज़न क्या हुआ प्रेशर के डिक्रीज होने का हमारा, वो हो जाता है डेंसिटी, क्योंकि हमारा चेंज हो रहा है इसकी वजह से। तो डेंसिटी और प्रेशर का हमारा रिलेशन होता है। और उसके बाद थर्ड क्वेश्चन क्या बोल रहा है हमें कि Hydrostatic प्रेशर वो स्केलर क्वांटिटी क्यों है। तो Hydrostatic प्रेशर में क्या होता है कि जब जैसे ये हमारा एक सिलेंडर हो गया, इसमें हमने क्या लगाया, हमने एक पिस्टन लगाया, इसमें क्या लगाया हुआ है, इसमें हमने लिक्विड भर रखा है इस तरीके से। और यहाँ पे अगर हम इस पर फोर्स अगर अप्लाई करते हैं इस तरीके से फोर्स, तो अगर इसका क्रॉस सेक्शन एरिया अगर पिस्टन का ए है तो प्रेशर कितना हो जाता है, वो होता है एफ अपॉन ए के बराबर। तो पी को हम क्या बोल रहे हैं, ये स्केलर क्वांटिटी है, जबकि फोर्स वेक्टर क्वांटिटी है। तो पी को हम स्केलर इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि जो Hydrostatic प्रेशर है वो लिक्विड में हर तरफ में डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है वो। मतलब हमने अगर यहाँ पे अगर प्रेशर अप्लाई किया, किसी भी पॉइंट में अप्लाई किया हमने, तो क्या हो जाएगा, वो जितना भी वेसल है हमारा, मान लिया ये हमारा वेसल है, इसे हम कंप्रेस कर सकते हैं। मान लिया इस पॉइंट में हमने इसे हल्का सा क्या दिया, फोर्स दिया यहाँ पे, तो क्या हो जाएगा, जितने भी यहाँ पे लिक्विड भरे हुए हैं, जितने भी लिक्विड भरे हुए हैं, वहाँ हर जगह वो प्रेशर चेंज हो जाएगा। जितना प्रेशर यहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं हम, उतना ही प्रेशर क्या हो जाएगा, हर तरफ ही डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, हर तरफ डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। तो क्या हो रहा है हमारा, इसलिए हम प्रेशर को क्या बोलते हैं, स्केलर क्वांटिटी बोलते हैं, क्योंकि ये हर तरफ डिस्ट्रीब्यूट होता है। P is scalar, P scalar because it gets distributed, it gets distributed. और जबकि हमें वेक्टर में अगर डिफाइन करना पड़ेगा तो हमें इसे एक पर्टिकुलर डायरेक्शन देना पड़ता है, जबकि यहाँ पे क्या हो रहा है, प्रेशर हर तरफ डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, तो हम उसे पर्टिकुलर डायरेक्शन नहीं दे पाएँगे, तो इसे हम सिंपली स्केलर बोलते हैं।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।